दोस्तों नमस्कार। तो आइए हम एक और ऑक्शन के बारे में बात करते हैं जो कि जो Maharashtra में है और सीडब्ल्यूसी लॉजिस्टिक पार्क में है। और ये ये मैं इस वजह से इसकी बात, इसका बात कर रहा हूँ कि ये छोटे भी हैं, एलसीएल मतलब लेस देन कंटेनर कार्गो और एफसीएल मतलब फुल कंटेनर लोड। तो ये देखिए, मैं आपको दिखाऊंगा कि इसमें क्या-क्या प्रोडक्ट है। देखिए, एक छोटा व्यापारी भी यदि ध्यान रखता है कि उसका प्रोडक्ट कब ऑक्शन में आ रहा है तो बहुत ही अच्छे रेट पे वो माल को खरीद सकता है, और एक बड़ा व्यापारी भी यदि ध्यान रखता है तो उसको अच्छे रेट पे कंटेनर मिल सकता है। तो ये जो ऑक्शन है इसमें बड़े और छोटे दोनों हैं। तो ये तो मैं आपको एक, अ, वैसे बता रहा हूं, इस तरह के ऑक्शन पर डे 100 से 150 ऑक्शन चलते हैं जिसमें इंपोर्टेड माल और नॉर्मल लोकल माल आपको मिलता रहता है। ध्यान रखना है कि कब आपका प्रोडक्ट आ रहा है। दोस्तों, बहुत से बहुत महंगे प्रोडक्ट भी आते हैं, जैसे एक एक कंटेनर सात सात और आठ आठ करोड़ के कंटेनर भी आते हैं और बहुत छोटे भी आते हैं। एक एक कंटेनर लाख लाख रुपए का भी आता है, पचास हजार रुपए का भी आता है, और हमने तो पच्चीस हजार रुपए, बाईस हजार रुपए में भी कंटेनर उठा रखा है। तो दोस्तों इस तरह का देखिए, सबसे पहले आपको प्रोडक्ट देखना होता है कि वो प्रोडक्ट क्या है, उसको कैसे सेल कर पाएंगे। तो आइए अब हम डिटेल में जानते हैं। देखिए, <clears throat> Seamless Drill Rod, अब ये क्या है? आ, है तो थर्टी के जी, लेकिन हंड्रेड परसेंट मैं कह रहा हूं ये बहुत ही महंगा माल होगा। जिनका ये प्रोडक्ट है उनको पता हो सकता है, हमारे किसी क्लाइंट का नहीं है इसलिए हमें नहीं पता है, नहीं तो नॉर्मल हमारे क्लाइंट बता देते हैं कि सर इसमें क्या है। और ध्यान रखिएगा, इसका जो बिड लगेगा और इसका जो बिड लगेगा इस पे 500 के इंक्रीमेंट के साथ लगेगा। देखिए, सबसे पहले जो ये ऑक्शन है, इस ऑक्शन में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको एक लाख रुपए प्री वीडीएमडी जमा कराना है। एक लाख रुपए प्री वीडीएमडी जमा करने के बाद क्या होगा कि आप इसमें जितने लॉट है, उस सारे लॉट में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं या किसी पर्टिकुलर एक लॉट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहला क्या है, ये सीमलेस ड्रिल है और इसकी जो, अ, बिड लगेगी वो पाँच सौ रुपये इंक्रीमेंट करके लगेगी, जितनी बार आपको पाँच पाँच सौ रुपये बढ़ाना है, ठीक है। अब तो देखिए, सब लोग को बोल, सब लोग बोलते हैं ना कि सर इंट्रिंसिक वैल्यू का क्या, क्या इंट्रिंसिक वैल्यू का क्या, तो जहां भी सरकारी ऑक्शन है, देखिए ये भी सरकारी है, CWC logistic park, central warehouse corporation, तो यहां पे ये सरकारी है, तो यहां पे मेरे हिसाब से अभी आपको प्राइस नहीं पता चलेगा, कुछ दिन में ये लोग भी पब्लिक करने लग जाएंगे जिस हिसाब से लग रहा है। लेकिन प्राइवेट है, जो कि अभी नवा शिवा का ऑक्शन था, सब में प्राइस दिया हुआ रहेगा, जैसे बीस लाख रुपए इस कंटेनर का, जैसे मान लीजिए कि अभी पीछे हमारे ही एक क्लाइंट ने लिया है, उसमें लिखा हुआ है कि बीस लाख से होगा और इंक्रीमेंट टू थाउजेंड पर बिड। तो क्या हो गया, बीस लाख से शुरू हुआ और जितनी बार कोई प्राइस बढ़ाएगा वो दो दो हजार रुपए करके उसमें बढ़ा सकता है। तो उस, उसमें माल बहुत अच्छा था, जिसके कारण उन्होंने वो काफी हाई प्राइस में लिए, लेकिन कस्टम का और उसका वैल्यूएशन क्या था, बीस लाख रुपए। जो बीस लाख रुपए वैल्यूएशन था उसको हमारे क्लाइंट ने काफी हाई में लिया, क्योंकि वो उनका प्रोडक्ट है, वो जानते हैं उसके बारे में, तो ही वो ले पाएंगे। अ, तो मैं ये इस वजह से बताया हूँ स्टोरी कि लोग कहते हैं ना कि जो इंट्रिंसिक वैल्यू काफ़ी हाई होगा, नहीं, इंट्रिंसिक वैल्यू इतना भी हाई नहीं होता है ताकि प्रोडक्ट के प्राइस से ही महंगा हो। अब ये देखिए ये क्या है, मेकिंग, ये marking machine and broach machine. अब ये क्या मशीन है देखिए मुझे नहीं पता है एक्चुअली, जब आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा। अब यहाँ पे क्या है, ग्यारह जीरो दस, मतलब ग्यारह टन माल है। अब ये छोटे अगर मशीन होंगे तो भी बहुत महंगा मशीन, मतलब ग्यारह टन का मतलब है बहुत ही महंगा होगा, कम से कम पंद्रह बीस लाख रुपए से ऊपर का कंटेनर होगा, ये तो मुझे जहां तक पता है। और क्योंकि आजकल के टाइम में आपको पता ही है एक कंटेनर का ही रेट कितना हाई हो जाता है। और उसके बाद यदि हम देखें तो देखिए कंटेनर नंबर लिखा हुआ है यहाँ पे, और बिड इंक्रीमेंट इसमें जो होगा इसमें थाउजेंड होगा पर इंक्रीमेंट। और उसके बाद यदि हम आगे बढ़ते हैं तो ये आगे ये है, ये देखिए मुझे इसके बारे में नहीं पता है, पर ये भी प्रोडक्ट जो है ये पूरा कंटेनर है। हाँ देखिए fan programmable memory command device, देखिए ये बहुत ही महंगा कंटेनर है जो भी है, क्योंकि ये डिवाइस का है और कमांड देने वाला है तो जाहिर सी बात है महंगा होगा। ये भी फुल कंटेनर है और ये कितना है, 6650 केजी। अब 6650 केजी जो है, अब, अब ये एक चीज़ और ध्यान देने वाली है, clearance is subject to EPRA और नॉन ओडीएस सर्टिफिकेट। देखिए ये सब लगने के बाद क्या हो जाता है, प्राइस बहुत गिर जाता है, क्योंकि बहुत से लोगों के पास इन सर्टिफिकेट के नॉलेज नहीं है और वो इस सर्टिफिकेट को प्रोड्यूस करने में फेल होते हैं। तो बहुत से लोग जो ले रखे हैं ये सर्टिफिकेट या ये जिनके पास ये फैसिलिटी है, वो बहुत ही सस्ते प्राइस में कंटेनर उठा लेते हैं। तो इसी, तो ये भी एफसीएल है। अगर हम आगे बढ़ते देखिए Electronic Parts, अब Electronic Parts में क्या है, अब जब जाके देखेंगे तभी ये चीजें क्लियर होंगी, क्योंकि Electronic Parts मैं कहता हूं अगर एक कंटेनर है ना तो एक करोड़ का भी हो सकता है और पांच मतलब दो तीन करोड़ का भी हो सकता है, और मैं कहूं तो पंद्रह बीस लाख का भी हो सकता है, दस लाख का भी हो सकता है। दस लाख से नीचे नहीं होगा अगर एक कंटेनर है तो। दस लाख से नीचे इस वजह से नहीं होगा क्योंकि Electronic Parts से कुछ भी होगा आज के टाइम में तो छः छः लाख रुपए तो किराया चल रहा है जी। तो उसके बाद देखिए छः हज़ार सात सौ तीस के जी प्रोडक्ट है, तो ये इंस्पेक्शन के ऊपर है कि क्या प्रोडक्ट है कैसे है, क्योंकि अभी बिना देखे इसमें कोई कुछ नहीं बोल सकता है। तो यदि आप Electronic Parts में डील करते हैं या इससे सिमिलर कोई आप प्रोडक्ट करते हैं तो इसको एग्जामिन कर सकते हैं और एग्जामिन करके आप देख सकते हैं कि क्या है। हमेशा ध्यान रखिए ऑक्शन एक ऐसा चीज़ है कि सोने पे सुहागा वाली है, कभी भी आपके हाथ सोना लग सकता है, कभी भी। देखिए लॉस तो मेरे हिसाब से नहीं होगा। हाँ एक ही इसका जो कमी है अगर कह लीजिए, हम लोग भी उस पर लगे हुए हैं कि इस कमी को कैसे सरकार की तरफ से कैसे कम्युनिकेट करके इसको दूर किया जा सकता है कि जो डिलीवरी का टाइम है वो ज़्यादा लग रहा है, उसको कैसे कम से कम किया जा सकता है। दोस्तों जब हम लोग मिल के काम करेंगे और मिल के आवाज़ उठाएंगे ना तो सब कुछ पॉसिबल है, और मैं गारंटी देता हूँ बहुत बदलाव आएगा। अभी भी आया है और बहुत सारे बदलाव आने बाकी है। अब हम आगे देखें तो Solar Light है।
Solar light वैसे 29 केजी है और सौ रुपए का बिड इंक्रीमेंट है। LCL less than container cargo होता है ये। अब एलसीएल में क्या है, 29 केजी है। अब देखिए इसका वैल्यू मैं नहीं बता सकता हूं, जब कोई प्रोडक्ट देखेगा उस हिसाब से ही वो काम करेगा। अब ये देखिए यूज मशीन, अब यूज मशीन है, लेदर कटिंग लिखा हुआ है और ये भी ये फुल, अगर 9630 केजी है तो फुल कंटेनर ही है। अब फुल कंटेनर अगर है प्रोडक्ट तो देख लीजिए आप जाके ये मशीन का प्रोडक्ट, यदि इस मशीन में आप डील करते हैं तो जाहिर सी बात है ये बहुत ही महंगा मशीन होगा, या मशीन महंगा नहीं भी हुआ तो जो मशीन देखिए मशीन से पैसा कौन बना सकता है? मशीन से पैसा सिर्फ और सिर्फ वही बना सकता है जिसको मशीन का नॉलेज है। अगर जिसको मशीन का नॉलेज नहीं है उसके लिए तो लोहा है और लोहे का रेट पच्चीस रुपए किलो चल रहा है, वो पच्चीस रुपए किलो से मल्टीप्लाई करके अगर उसका वैल्यू लगाएगा तो जीरो है, वो ना लगाए उसको माल नहीं मिलने वाला है। लेकिन जो मशीन की नॉलेज रखता है, अगर वो मशीन चालीस लाख रुपए और तीस लाख रुपए का है तो वो मशीन उसको बीस से पच्चीस लाख रुपए से नीचे वो जरूर मिल जाएगा उसके ऑक्शन में। अब ध्यान रखिए ये पुराना मशीन है, यूज मशीन भी आज के टाइम में बहुत महंगे हैं। आपको खास करके बता दूं दो हज़ार चौदह से चौदह नहीं पंद्रह से लेके और 2019 तक इतने मशीन आपके देश में IMPORT हुए हैं, इतने मशीन IMPORT हुए हैं, आप डाटा निकाल के देख लीजिए, आप हैरान रह जाएंगे कि इतना इंडिया इतने पुराने मशीनों का करेगा क्या। बहुत ज़्यादा पुराना मशीन जापान से, चाइना से और कोरिया से और कई अलग-अलग कंट्रियों से बहुत ज़्यादा मशीनें IMPORT की गई हैं। और उसमें का बहुत सारा देखिए, खास करके जो ये कोविड का टाइम था उसमें बहुत सारे कंटेनर रुके हुए हैं, उसमें बहुत सारे मशीन के भी कंटेनर है और भी बहुत सारी चीज़ों का है। तो यदि आप एक मशीन डीलर हैं तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, जाइए प्रोडक्ट देखिए और मुझे लगता है कि आप उसमें ज़्यादा पैसा बना सकते हैं। तो दोस्तों यदि आपने अभी तक हमारा वीडियो अभी तक देखे हैं यहाँ तक, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि इस तरह का इंफॉर्मेशन टाइम टू टाइम आप तक पहुंचता रहे। और आगे हम और भी अपनी सर्विसेज सुधारने की कोशिश कर रहे हैं। तो दोस्तों जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए India Import Export. तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।